आप थक हार के घर आते हो, लंबा दिन था, घर पहुंचते हो और डिनर करने की तैयारी शुरू करते हो, लेकिन अचानक बिजली चली जाती है। फ़ोन ऑन करते हो, घर के बाहर खिड़की से देखते हो, चारों तरफ घनघोर अंधेरा, कहीं पर कोई रोशनी है ही नहीं, हर जगह पर पावर कट। बस कुछ देर का इंतज़ार, लाइट बस आती होगी, एक घंटा हो जाता है, पसीने छूट रहे हैं, गर्मी लग रही है, लेकिन लाइट नहीं आई। क्या करोगे? है कोई रास्ता? ये आज हर एक घर की परेशानी है। बिजली चली जाती है और फिर घंटों तक नहीं आती है और हम लोग दिन रात परेशान होते रहते हैं। बट इंटरेस्टिंगली, जहां एक तरफ आधे से ज़्यादा भारत में इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई को लेकर इतना बुरा हाल है, वहीं पर दूसरी तरफ Adani power and Tata power, इन दोनों कंपनीज के स्टॉक प्राइस पिछले दो सालों में तीन सौ परसेंट से भी ज़्यादा बढ़ गए हैं। लेकिन जहां एक तरफ tata power ने ट्वेंटी ट्वेंटी वन में दो हज़ार सात सौ करोड़ का प्रॉफिट किया है, वहीं पर दूसरी तरफ adani power एक सौ बयासी करोड़ के लॉसेज में है। एंड not just that, अगर आप बहुत ही क्लोजली देखो तो पिछले चार सालों से Adani power is in heavy losses. Same goes with Adani green energy, company एक सौ तीस करोड़ के लॉसेज में है, लेकिन if you see the stock price तो पिछले दो सालों में स्टॉक प्राइस दो हज़ार परसेंट से ज्यादा बढ़ा है। एक सौ पैंतीस रुपए का स्टॉक आज दो हज़ार तीन सौ रुपए का हो गया है। लेकिन कैसे एक सात साल पुरानी कंपनी एक सौ बारह साल से खड़ी हुई tata power से ज्यादा रिटर्न्स आखिर कैसे दे रही है, और वो भी तब जब वो कंपनी लॉसेज में हो? क्या ये सब कुछ एक बहुत बड़ा scam है या फिर पावर business में कुछ ऐसा हो रहा है जो ज्यादातर लोगों को मालूम ही नहीं है? एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली, वो कौन से पावरफुल लेसन्स है जो हम इस केस स्टडी से सीखकर अपनी इन्वेस्टमेंट जर्नी के अंदर इंप्लीमेंट कर सकते हैं? This video is brought you by Altify, जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे। adani power और adani green energy, इन दोनों कंपनीज की जबरदस्त ग्रोथ को समझने के लिए सबसे पहले आपको यह समझना पड़ेगा कि इंडिया के अंदर आखिर पावर business ऑपरेट कैसे करता है। Now pay very close attention. कोई भी पावर business आपके घर तक बिजली पहुंचाने के लिए ये तीन स्टेप्स को फॉलो करता है। Number one, power generation, number two, power transmission, and third and most importantly distribution. लेकिन इंडिया में power business is governed by government policies और ये सारी चीजें होती हैं कॉन्करेंट लिस्ट के अंडर। कॉन्करेंट लिस्ट का मतलब होता है कि ऑल ओवर इंडिया उस चीज के ऊपर जो भी डिसीजन लिया जाएगा उस डिसीजन के अंदर सेंट्रल और स्टेट ये दोनों गवर्नमेंट्स इक्वली इन्वॉल्व होंगी। सबसे पहले on the production level power generation के लिए सेंट्रल लेवल पर ये दो मिनिस्ट्रीज अपने डिसीजंस पास करती है। Number one, ministry of power and number two, ministry of new and renewable energy. इन दोनों मिनिस्ट्रीज द्वारा लिया गया डिसीजन आगे स्टेट लेवल पर पास ऑन होता है और स्टेट लेवल पर power and energy department of state and union territories, ये पर्टिकुलर डिपार्टमेंट आगे फर्दर डिसीजंस लेता है, जिसके बाद पॉलिसी मेकिंग शुरू होती है, जिस चीज को सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन और स्टेट इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन ये दो बॉडीज इंप्लीमेंट करती हैं। But there is a catch and that catch is National Electricity Act two thousand three, जिस चीज के अंडर किसी भी पर्टिकुलर एरिया में ये दो चीजें सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट कंट्रोल करती है। Number one, mode of generation, कि आखिर उस पर्टिकुलर एरिया के अंदर जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगी वो इलेक्ट्रिसिटी कन्वेंशनल मोड के थ्रू होगी या फिर रिन्यूएबल मोड के थ्रू होगी। और इस चीज के ऊपर central government and state departments of states, ये दोनों लोग इक्वल से भी रखते हैं और इक्वली पार्टिसिपेट कर कर डिसाइड करते हैं कि आखिर एक पर्टिकुलर एरिया के अंदर कौन से तरीके से, कौन से मोड से इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट किया जाएगा। So this is how it looks like. For an example, Uttar Pradesh के अंदर एक जगह है दादरी। गवर्नमेंट ये डिसाइड करती है कि यहाँ पर हम लोग थर्मल एनर्जी को प्रोड्यूस करेंगे। So first of all government एक ऐसी कंपनी को ढूंढेगी जो कि थर्मल पावर प्लांट को सेटअप कर पाए। In this case it was N T P C. उसके बाद कोल ब्लॉक्स के टेंडर्स रिलीज करे जाएंगे क्योंकि कोल ब्लॉक से ही थर्मल एनर्जी प्रोड्यूस होती है। और उस टेंडर को रिलीज करने के बाद वो सारे कोल ब्लॉक्स पहुंचते हैं एन टी पी सी के थर्मल पावर प्लांट पर और वहां से पावर जनरेशन का काम शुरू होता है। सो you see, यहां पर गवर्नमेंट ये डिसाइड करती है कि एक पर्टिकुलर एरिया के अंदर जिस भी तरीके से पावर प्रोड्यूस होगी वो कौन से तरीके से होगी और उसको कौन करेगा। इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो चुकी है and now comes the second step and that is transmission of electricity. जिस चीज को करने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट और जिस भी स्टेट से उसकी ट्रांसमिशन लाइन पास होने वाली है वो पर्टिकुलर स्टेट की गवर्नमेंट, ये दोनों गवर्नमेंट्स मिलकर एक डिसीजन लेती हैं। फॉर एग्जांपल, दादरी उत्तर प्रदेश के अंदर एन टी पी सी का प्लांट इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करता है और ये इलेक्ट्रिसिटी अब यहां से महाराष्ट्र पहुंचानी है। सो इन this case एक इंटर स्टेट ट्रांसमिशन लाइन को सेटअप किया जाएगा, जिस लाइन को सेटअप करने के लिए भी ये दो बॉडीज सबसे पहले डिसीजन लेती है। Number one, central transmission utility control and number two, state transmission utility control. ये दोनों बॉडीज मिलकर ये डिसाइड करती है कि आखिर वो ट्रांसमिशन का काम भी कौन सी कंपनी करेगी। और फिर आता है the final step and that is distribution. So now look at this process very very carefully. India के अंदर जितनी भी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है वो सारी की सारी इलेक्ट्रिसिटी सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर आती है और जिस भी स्टेट को उस इलेक्ट्रिसिटी को यूज करना होता है वो स्टेट सेंट्रल गवर्नमेंट से उस इलेक्ट्रिसिटी को परचेज करती है। आफ्टर that जो स्टेट गवर्नमेंट है वो उस इलेक्ट्रिसिटी के प्राइस के स्लैब को सेट करती है कि ये इलेक्ट्रिसिटी हमारे स्टेट में लोगों को इस प्राइस पर बेची जाएगी, जिसके बाद उस इलेक्ट्रिसिटी को डिस्ट्रीब्यूट करने का काम पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज जैसे कि tata power, जे एस डब्ल्यू एनर्जी और adani पावर जैसी कंपनीज को दे दिया जाता है। ये कंपनीज डिस्ट्रीब्यूटिंग लाइंस को सेटअप करती हैं। डिस्ट्रीब्यूटिंग लाइंस दो तरीके की होती है। Number one, high tension lines. High tension lines mainly industrial purposes के लिए सेटअप करी जाती है। जिन लोगों को इंडस्ट्रियल इलेक्ट्रिसिटी की रिक्वायरमेंट है उनके लिए हाई टेंशन लाइन सेटअप होती है और जिनको रेजिडेंशियल और कमर्शियल लाइंस की जरूरत है उन लोगों के लिए लो टेंशन लाइंस को सेटअप किया जाता है। लेकिन wait a minute and look at this very carefully. Tata Power and Adani Green Energy, जहां पर एक तरफ tata power का market capitalisation sixty nine thousand two hundred crore है, वहीं पर दूसरी तरफ adani green का market capitalisation three lakh eighty two thousand crore है। प्रॉफिट जहां पर tata power का प्रॉफिट दो हज़ार सात सौ करोड़ है, वहीं पर adani green एक सौ तीस करोड़ के लॉस के अंदर है। लेकिन जो सबसे इंटरेस्टिंग चीज है वो है stock price. If you look at the stock price, तो पिछले दो साल में tata power का स्टॉक प्राइस दो सौ इक्यासी परसेंट से बढ़ा है, लेकिन वहीं पर दूसरी तरफ adani green जो कि लॉसेज में है उसका स्टॉक प्राइस दो हज़ार परसेंट से भी ज्यादा बढ़ा है। एंड this is shocking, क्योंकि ज्यादातर लोग adani green के स्टॉक प्राइस के जबरदस्त राइज को देखते हुए उसमें पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं विदाउट इवन नोइंग कि कंपनी की एक्चुअल असली पिक्चर आखिर क्या है। I know आप क्या सोच रहे हो कि अगर ऐसा है तो फिर आखिर पिछले दो सालों में बिना कोई प्रॉफिट कमाए adani green का स्टॉक प्राइस दो हज़ार परसेंट से कैसे बढ़ गया? वेल, इस चीज के पीछे तीन ऐसे इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं जो ज्यादातर लोगों को मालूम ही नहीं है। बट बिफोर that, अगर आपको कम रिस्क लेकर अपनी इन्वेस्टमेंट के ऊपर अच्छे रिटर्न्स कमाने हैं then I have something very great for you. Altify एक ऐसा प्लेटफॉर्म जिसके थ्रू आप अपना पैसा फिक्स्ड इनकम बॉन्ड्स के अंदर इन्वेस्ट कर सकते हो। बहुत लोग ये सवाल भी करेंगे कि ऑल्टीफाई के थ्रू ही आखिर क्यों इन्वेस्ट करें। ऑल्टीफाई के थ्रू आप अपनी इन्वेस्टमेंट्स को डाइवर्सिफाई कर सकते हो फिक्स्ड इनकम बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करके, कि आपका रिस्क भी कम हो और आप लोग एफ डी से ज्यादा रिटर्न्स भी बहुत आराम से कमा पाओ। ऑल्टीफाई सबके लिए सेफ और अफोर्डेबल दोनों है। सेफ इसलिए क्योंकि ऑल्टीफाई के प्लेटफॉर्म के ऊपर लिस्टेड हर एक एसेट, उस एसेट को ऑल्टीफाई की टीम ड्यू डिलिजेंस कर कर ही उस प्लेटफॉर्म के ऊपर लिस्ट करवाती है। सेकेंडली, अफोर्डेबल इसलिए क्योंकि ऑल्टीफाई के थ्रू आप सिर्फ हजार रुपए से अपनी इन्वेस्टमेंट जर्नी शुरू करके तेरह परसेंट तक के सालाना रिटर्न्स कमा सकते हो। बहुत ही इजी प्रोसेस है, डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक है, जाओ साइन अप करो, अपनी के वाई सी कंप्लीट करो और अपनी इन्वेस्टमेंट जर्नी अभी आप शुरू कर सकते हो। Altify is a one stop platform to invest in bonds and commercial papers. So what are you waiting for? Diversify through Altify. The link is in the description. पहला factor, experience not money. Power sector is capital intensive. Heavy machines, land, technology, labour, हर एक चीज की जरूरत पड़ती है। But the thing is you can afford all of this with money, लेकिन एक चीज है जो पैसे से नहीं आती, and that is experience. Tata power पिछले एक सौ बारह साल से ऑपरेशनल है। उन्हें हर तरीके की मार्केट कंडीशंस और हर तरीके के चैलेंजेस को फेस करने की आदत है। वहीं पर दूसरी कंपनीज जो कि मार्केट के अंदर नहीं है, उनके पास पैसा तो है, सारा इंफ्रास्ट्रक्चर भी है, लेकिन उतना एक्सपीरियंस नहीं है जितना tata power के पास है। मोर ओवर, पावर business के अंदर जितना भी कैपिटल इन्वेस्ट होता है वो सारे के सारे कैपिटल को रिकवर करने के लिए कंपनी को at least twenty to thirty years का टाइम लगता है। And this is how it changes the game. सबसे पहले गवर्नमेंट पावर जनरेशन के मोड को और प्राइस को सेट करती है। उसके बाद गवर्नमेंट ये डिसाइड करती है कि मैं अब कॉन्ट्रैक्ट दूंगी। लेकिन अगर गवर्नमेंट पुरानी कंपनीज को कॉन्ट्रैक्ट देती है तो उसमें फ़ायदा ये होता है पुरानी कंपनीज को कि गवर्नमेंट ने प्राइस ऑलरेडी सेट कर दी है, बट जो पुरानी कंपनीज है वो अपना कैपिटल जो उन्होंने इन्वेस्ट किया था लैंड, लेबर और टेक्नोलॉजी में, उसको ऑलरेडी रिकवर कर चुकी है। वहीं पर ऑन the other hand जो नई कंपनीज हैं उनको बहुत ज्यादा प्रॉब्लम आती है अपनी कॉस्ट को रिकवर करने में। क्यों? क्योंकि उन्होंने अपनी कॉस्ट अभी अभी लगाई है और वो लोग इतने सालों से ऑपरेशनल नहीं है कि वो लोग उस चीज को रिकवर कर चुके हों। एंड एज अ रिजल्ट जो नई कंपनीज हैं वो कुछ टाइम तक लॉसेस के अंदर ही रहती हैं। tata power इंडिया की लार्जेस्ट पावर कंपनी है जो कि इतने सालों से गवर्नमेंट के साथ काम कर रही है। And on top of that, जहां पर एक तरफ adani green सिर्फ रिन्यूएबल एनर्जी के अंदर काम करती है, वहीं पर tata power रिन्यूएबल एनर्जी और कन्वेंशनल मोड, इन दोनों मोड्स के अंदर ऑपरेट करती है। सो इन नियर फ्यूचर अगर गवर्नमेंट किसी नए रीजन के अंदर पावर प्रोजेक्ट को प्लान करती है और वो प्रोजेक्ट कन्वेंशनल मोड का होता है तो in that case Adani Green को वो प्रोजेक्ट नहीं मिलेगा। वहीं पर दूसरी तरफ tata power उस business को क्रैक कर जाएगी। रीजन बीइंग क्योंकि जो adani ग्रुप की दूसरी कंपनी है adani पावर, वो tata power से कम एक्सपीरियंस्ड है। और यही चीज लेकर आती है हमें दूसरे इंपॉर्टेंट फैक्टर की तरफ, and that is government push on green energy. Indian government ने साल दो हज़ार तीस तक पाँच सौ गीगावाट्स के रिन्यूएबल एनर्जी प्रोडक्शन का टारगेट सेट किया है, जिसमें से अभी तक सिर्फ सौ गीगावाट्स ही अचीव हो पाया है। सो you see market के अंदर चार सौ गीगावाट्स का स्पेस अभी भी खाली है और ज्यादातर लोगों को ये मालूम है कि adani green बहुत ही ज्यादा एग्रेसिवली एक्सपैंड कर रहा है। So majority of the investors को ये कॉन्फिडेंस है कि आने वाले टाइम में हो सकता है कि adani green एक अच्छा खासा मार्केट स्पेस कैप्चर कर ले। But on top of everything, even if Tata Power आज पावर जनरेशन, पावर ट्रांसमिशन और पावर डिस्ट्रीब्यूशन ये सारी चीजें भी कर रही है ना, स्टिल हर एक इन्वेस्टर एक ऐसी चीज है जिसके अंदर आज बिलीव करके बैठा है, and that is the third important element, political support. Once again, not against any political party, but if you look at the series of events very very carefully, तो you will realize कि Adani Group has very powerful political connections. और इसी चीज के चलते ज़्यादातर रिटेल इन्वेस्टर्स को ये चीज लग रही है कि अगर गवर्नमेंट किसी एक पर्टिकुलर business ग्रुप को इतना ज़्यादा फेवर कर रही है तो उसकी ग्रोथ होना गारंटीड है। लेकिन you know what, कभी भी किसी भी कंपनी के स्टॉक प्राइस के इतने जबरदस्त राइज के पीछे सबसे बड़ा हाथ इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स का होता है। इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स मार्केट को स्टडी करते हैं और सबसे ज्यादा ध्यान देते हैं पब्लिक सेंटीमेंट की तरफ। जैसे ही उन्हें पब्लिक सेंटीमेंट किसी भी स्टॉक प्राइस की तरफ पॉजिटिव होता हुआ दिखता है, they start to pour in crores and crores of money, जिसके बाद स्टॉक प्राइस धीरे धीरे स्पाइक होना शुरू होता है। एंड एज अ रिजल्ट जो रिटेल इन्वेस्टर है उसको अपनी इन्वेस्टमेंट के ऊपर डबल कॉन्फिडेंस आ जाता है और वो और ज्यादा पैसा इन्वेस्ट करता ही चला जाता है। और ये चीज जब बहुत बड़ी वॉल्यूम में होती है तो स्टॉक प्राइस एकदम से शूट अप कर जाता है, जो कि adani green के साथ इस वक्त हो रहा है। So you see in these cases fundamentally company चाहे कैसी भी हो, लेकिन in a short period of time उस कंपनी का स्टॉक प्राइस एकदम रॉकेट कर जाता है। बट you know what, जब भी ऐसा कुछ होता है so in these cases you should always take a step back, क्योंकि आप ऐसे केस के अंदर अपना सारा पैसा भी गवा सकते हो। जो लेके आता है हमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज की तरफ कि वो कौन से पावरफुल लेसन्स हैं जो हम इस केस स्टडी से सीखकर अपनी इन्वेस्टमेंट जर्नी के अंदर इंप्लीमेंट कर सकते हैं। Number one, always look at the business. किसी भी स्टॉक को परचेज करने से पहले उसका स्टॉक प्राइस नहीं, कंपनी का नाम नहीं, बल्कि उस पर्टिकुलर business को समझो। You see, चाहे वो स्टॉक कितना भी जबरदस्त परफॉर्म कर रहा हो, अगर आपको उस कंपनी का business नहीं समझ में आता then you should not pour in money. Second lesson, keep an eye on political parties. For any investor it is very important कि आप पॉलिटिकल एनवायरनमेंट को स्टडी करो, क्योंकि बहुत सारे ऐसे केसेस होते हैं जहां पर business चाहे कितना भी खराब परफॉर्म कर रहा हो, but if the political party wants, if the government wants, तो वो business आने वाले टाइम में सस्टेन करेगा। But there is also one more saying that in politics things can change overnight. So अगर रिस्क लेना है तो it's up to you, but on top of everything अगर आपको एक स्मार्ट इन्वेस्टर बनना है तो हमेशा कंपनी को और कंपनी के business को स्टडी करो। Do not follow the crowd blindly. और हाँ, अगर आप अपने पैसे को डाइवर्सिफाई करके अच्छे रिटर्न्स कमाना चाहते हो then you can also try out Altify. The link is in the description. क्या आपको पता है आपसे, मेरे से, हम सब से एक बहुत बड़ा झूठ बोला गया है। हम सबको एक ऐसी कहानी सुनाई गई है जो कि सच भी नहीं है। इलॉन मस्क हो या जेफ बेजोस, क्या आपने कभी ये सोचा है कि इन सबकी कहानी इतनी ज़्यादा स्ट्रगल से भरी हुई क्यों है? इन सबकी कहानी में आखिर इतना दर्द क्यों है? Well, it was all a big lie. ये सब कुछ एक बहुत ही बड़ा झूठ था और आपसे, मेरे से, हम सब से ऐसे कई सारे झूठ बोले गए हैं जो चीज़ आज हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा डेंजरस बन गई है। लेकिन कैसे? वेल, अगर आप ये राइट वाली वीडियो देखोगे ना तो जान जाओगे।